नमस्कार, मैं सुमन सौरभ हूं और आप Bharat Live देख रहे हैं। इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है वो सामान्य प्रशासन विभाग से आ रही है, जिसको जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट भी कहा जाता है। वहां से आ रही है कि Bihar में जो है बड़ा प्रशासनिक फेरबदल किया गया है, जिसमें पांच आईएएस ऑफिसर और तीन आईपीएस ऑफिसर का जो है तबादला कर दिया गया है। ये मतलब गुरुवार की शाम जो है इसकी अधिसूचना जारी कर दी है सामान्य प्रशासन विभाग ने। इसकी अधिसूचना गुरुवार की शाम जारी कर दी है। 2007 आपको बता दें कि जिन जिन लोगों का तो तबादला हुआ है हम उनके भी बारे में आपको बताएंगे। तो सबसे पहला जो आ रहा है ये इन इनके बारे में आ रहा है कि 2007 बैच के संजय सिंह को लखीसराय का, श्रीमती स्वपर्णा जी मेश्राम को नवगछिया का पुलिस अधीक्षक, जी हाँ एसपी बनाया गया है। पांच आईएएस के अधिकारियों का जो तबादला किया गया है उसके बारे में भी हम आपको बता दें कि जारी अधिसूचना के अनुसार 2007 बैच के संजय सिंह जो हैं उनको लखीसराय का डीएम बनाया गया है। इससे पहले जो है वो प्रबंध निर्देशक थे Bihar चिकित्सा सेवा के। संजय सिंह जो हैं इससे पहले प्रबंध निर्देशक थे Bihar चिकित्सा सेवा के और आधारभूत संरचना निगम लिमिटेड के पद पर थे। शोभेंद्र कुमार चौधरी को जो है सामान्य प्रशासन विभाग का विशेष सचिव बनाया गया है। जो विशेष सचिव का जो बात आ रहा है वो शोभेंद्र कुमार चौधरी जी को बनाया गया है। 2006 बैच के जो आईएएस अधिकारी जो प्रदीप कुमार झा हैं उनको Bihar आधारभूत संरचना निगम लिमिटेड का प्रबंध निर्देशक बनाया गया है। अगर वहीं आप बात करें जो तीसरे नंबर पे आते हैं वो गोपाल मीना जी को अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी जो है निर्वाचन विभाग का जो मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी बना दिया गया है। रंजीता को जो है अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी निर्वाचन विभाग बनाया गया है। और जो तीन आई आईपीएस जो अफसर हैं उसका जो Bihar में फेरबदल किया गया है, उन्हें अलग अलग जगह जो उनका तबादला किया गया। आईपीएस अधिकारियों की बात करें तो विशेष शाखा पटना में पुलिस अधीक्षक श्रीमती स्वप्ना जी मेश्राम को नवगछिया का पुलिस अधीक्षक बनाया गया है। नवगछिया का पुलिस एसपी जो है नई, वो श्रीमती स्वप्ना जी मेश्राम हो गई है। पुलिस अधीक्षक के सहायक निर्देशक जो है सैनिक सुरक्षा पटना के पद पर तैनात जो मिथिलेश कुमार थे, मिथिलेश कुमार को नाथनगर स्थित सीटीएस का प्राचार्य बना दिया गया है। मिथिलेश कुमार जो हैं उनको नाथनगर स्थित सीटीएस का प्राचार्य बना दिया गया है। सीटीएस के प्राचार्य जो विजय प्रसाद थे उनको पुलिस अधीक्षक के सहायक निर्देशक असैनिक सुरक्षा पटना बना दिया गया है। तो ये जो बड़ा जो एक फेरबदल है वो पटना में भी किया गया है, Bihar सरकार ने किया है। तो आपको बता दें कि जो इस वक्त की जो सबसे बड़ी जो खबर है वो इसमें Bihar में जो एक बड़ा फेरबदल किया गया है, सभी अधिकारियों का तबादला किया गया है, जिसमें पांच आईएएस ऑफिसर हैं और तीन जो हैं आईपीएस ऑफिसर हैं जो शामिल है। ये तबादले जो हैं बेहद महत्वपूर्ण है। Bihar में अभी चुनाव होने को है, इसको लेकर के जो ये तबादला हुआ है, लग, ऐसा तो लग रहा है कि इससे विपक्ष में जो है एक बौखलाहट तो जरूर देखी जाएगी। ये तबादले जितने भी हैं इसको Bihar चुनाव के नज़रिए से भी देखा जा रहा है। तो सारी खबरें आप देख रहे हैं Bharat Live पर। तो खबरों का सिलसिला जो है लगातार जारी है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें, बेल आइकन दबा दें और तब तक के लिए चलते हैं, विदा लेते हैं, मिलेंगे अगले खबर में।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।